हेलो फ्रेंड्स, ये मैंने थोड़ा थोड़ा बचा हुआ कपड़ा लिया है। देखो ये यहाँ पे चार कलर का कपड़ा है। हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने होम आर्ट चैनल पे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा सा डोरमेट बनाने का सबसे आसान तरीका। तो ये देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें क्या करना है, जो भी हमारे पास में कपड़ा है उसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अगर आप हमारे पास में छोटे छोटे पीस है तो हम उसको सीधा कट कर लेंगे। अगर हमारे पास में ज़्यादा कपड़ा है तो ऐसे हमें फोल्ड कर कर यहाँ पे हमें देखो चार इंच लंबी और चार इंच चौड़ी पट्टी को कट करना है। यहाँ से हमें इसकी कटिंग करनी है। तो ये देखो ये मैंने कट कर लिए। आप इसको ऐसे कट करेंगे इस तरीके से। ऐसे इन सब पट्टियों को तैयार करना है। जितना मैंने कपड़ा लिया है सब कपड़े को ऐसे ही हमें चार इंच लंबी और चार इंच चौड़ी ये छोटी छोटी जो कतरन है इन सबको हम तैयार करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने सबको तैयार कर लिया है। देखो चार कलर थे, चारों को ऐसे हमने काट लिया है। अब हमें इसके अलावा एक प्लास्टिक का थैला चाहिए, इसको हमने सर्कल के अंदर कट कर लिया है। अगर फ्रेंड्स आप थैले की जगह कपड़ा लेना चाहते हो तो आप कपड़ा भी ले सकते हो। अब देखो हमें क्या करना है, ऐसे प्लास्टिक के थैले को रखेंगे, कतरन को एक बार फोल्ड किया, ऐसे दो बार फोल्ड किया, तीन बार फोल्ड किया और चार बार फोल्ड किया। ऐसे हमें पीस को चार बार फोल्ड करना है। हर एक पीस को देखो, फिर से देखो, एक बार फोल्ड किया, दो बार फोल्ड किया, तीन बार और ये चार बार, चार बार फोल्ड किया और इसके प्लास्टिक के थैले के राउंड शेप में रखेंगे इस तरीके से। फिर से देखो, एक बार फोल्ड किया, ध्यान से देखो, यहाँ से बीच से पकड़ो, दो बार फोल्ड किया, यहाँ से पकड़ो, तीन बार और चार बार। एक पीस को हमें चार बार फोल्ड करना है। चार बार फोल्ड करने के बाद में जैसे मैंने प्लास्टिक के थैले को कट किया है सर्कल के अंदर, आप स्क्वायर में कट करना चाहते हो तो आप स्क्वायर में भी कट कर सकते हो। तो इसको इस तरीके से कट कर कर इसके ऊपर हम जो पीस हम एक पीस को चार बार फोल्ड कर रहे हैं और उसको हम इसके सर्कल के अंदर ऐसे रखते जा रहे हैं और एक एक पीस को रखते हुए हम सिलाई से इसको अटैच कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास में भी इस तरीके से थोड़ा बहुत बचा हुआ कपड़ा है तो आप उसको रीयूज कर कर बहुत ही शानदार कंफर्टेबल मजबूत paydan बना सकते हो।
तो ये देखो फ्रेंड्स, इसका जो फर्स्ट राउंड था वो मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो ये देखो दोस्तों, एक राउंड कंप्लीट करने के बाद में कितना शानदार लग रहा है। तो आप सोचो पूरा डोरमेट बनने के बाद में कितना ही शानदार लगेगा। तो इसके अंदर हमें और भी डिज़ाइन बनाने हैं। तो दोस्तों आप वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक ज़रूर देखें। आपको लास्ट तक हर एक स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी किस तरीके से हमें ये प्यारा सा डोरमेट है वो बनाकर तैयार करना है। आप देखो यहाँ पे हम पिंक कलर की कतरन लेंगे, उसको हमें वैसे ही चार बार फोल्ड करना है और सेम नीचे रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। देखो कैसे सिलाई लगानी है, जो हमने पहले पीस को रखकर सिलाई लगाया है उसी तरीके से एक कतरन रखेंगे हम, फिर सेम उसी तरीके से हमें ग्रीन की अटैच करनी है इस तरीके से। अब फ्रेंड्स हम जो ये ग्रीन वाली लगा रहे हैं ये हमें दस लगानी है। ग्रीन कतरन को ऐसे फोल्ड करो इस तरीके से और ये हमें दस ही लगानी है, ग्यारहवीं हमें ये पिंक वाली लगानी है। फिर आगे हमें सेम उसी तरीके से दस ग्रीन लगानी है, फिर हमें ग्यारहवीं है वो पिंक लगानी है। ऐसे हमें इसके अंदर पांच कतरन है वो पिंक की लगेगी पूरे इस प्लास्टिक के थैले के ऊपर, बाकी है वो ग्रीन लगेगी। जैसे हम दस दस ग्रीन लगाएंगे, ग्यारहवीं है वो पिंक लगाएंगे, तो ये पांच ही लगेगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इसका जो सेकंड राउंड है वो उसको हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। देखो फ्रेंड्स इसका जो सेकंड राउंड था वो मैंने कंप्लीट कर लिया है। ध्यान से देखो इसके अंदर जो पिंक वाली कतरन है वो पांच लगी है इस तरीके से। अब हमें इसके अंदर बहुत ही शानदार डिजाइन बनाना है। अब देखो यहाँ पे हमें कैसे कतरन को अटैच करना है। फिर से हम पिंक वाली लगाएंगे। पहले हमने एक लगाई है पिंक, अब यहाँ पे हमें दो पिंक लगानी है इस तरीके से। एक इस साइड थोड़ा सा रखेंगे, फिर सिलाई से इसको अटैच करेंगे। देखो दूसरी कतरन लो, यहाँ पे इसको ऐसे फोल्ड करो। सेम फोल्ड करने का तरीका वही है जो हमने पहले फर्स्ट में आपको बताया था ग्रीन कतरन को फोल्ड करते हुए। यहाँ पे हम दो पिंक रखेंगे और सिलाई से इसको अटैच करेंगे। अब हमें ग्रीन लेनी है, जहाँ तक ये पिंक आएगी वहाँ तक हमें ग्रीन को अटैच करना है सिलाई से इस तरीके से। जो पिंक आएगी वहाँ पे हमें सेम इसी तरीके से पहले हमने एक लगाई, अब वहाँ पे हम दो लगाएंगे। जो पिंक कतरन है वो हम दो लगाएंगे इस तरीके से सिलते जाएंगे। तो दोस्तों ये बहुत ही सुंदर, बहुत ही मजबूत है पायदान बनकर तैयार होगा। और देखो जितना ये देखने में खूबसूरत है उतना ही ये बनाने में आसान है। तो ये देखो फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है। इसी तरीके से मैंने इसका जो राउंड था वो कंप्लीट कर लिया है। देखो कितने राउंड हो गए हैं। पहले मैंने जो पिंक है उसकी एक ली है, फिर मैंने राउंड में दूसरी ली है, फिर तीन ली है, ऐसे ये बढ़ती गई। अब हम इसके अंदर और भी डिजाइन बनाएंगे। ये हमें यहीं तक कंप्लीट करना है।
अब देखो यहाँ पे हमें कैसे कतरन को अटैच करना है। अब ब्लैक कलर लेंगे, इसको ऐसे ही फोल्ड करेंगे, दो बार फोल्ड किया, तीन बार और चार बार, इसको चार बार फोल्ड किया और सेम जो पिंक है बिल्कुल उसके सीध में हमें ये ब्लैक वाली रखनी है। ये हो गई। अब हम येलो रखेंगे, सॉरी ब्लू रखेंगे। ब्लू को ऐसे फोल्ड करो, सेम उसी तरीके से चार बार फोल्ड करो पीस को ऐसे और बिल्कुल इसके बीच में रखो। ये हो गई। अब इसके पास में हम ब्लैक रखेंगे। तो देखो दोनों साइड में हमें एक एक ब्लैक रखनी है और बीच के अंदर हमें ब्लू रखनी है। इसी तरीके से अब हम ग्रीन से इसको कवर करेंगे। फिर हमारी जो पिंक वाली लाइनिंग आ जाएगी तो वहाँ पे हमें सेम इसी तरीके से पहले हम ब्लैक को अटैच करेंगे, फिर हम ब्लू को अटैच करेंगे, फिर हम ब्लैक को अटैच करेंगे, फिर ऐसे ही हम आगे ग्रीन को कवर करेंगे। फिर हमारी जो पिंक वाली आएगी सेम इसी तरीके से हमें इसको स्टेप बाय स्टेप है जो ऐसे सिलते जाएंगे। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों में इसे शेयर करें। इस तरीके से हमें इसको जो राउंड है उसको कंप्लीट करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस राउंड को मैंने यहाँ तक है जो फर्स्ट राउंड है उसको कंप्लीट कर लिया है। अब देखो आपको आगे भी इसके अंदर और भी डिजाइन्स दिखाऊंगी कि कैसे इसके अंदर बहुत ही शानदार जो डिजाइन्स है पायदान का वो बनकर तैयार होगा। अब यहाँ पे हमें देखो ग्रीन का कतरन है वो अटैच करेंगे। ब्लैक के नीचे हमें ग्रीन को अटैच करना है इस तरीके से, और ब्लू के नीचे हमें ब्लैक को अटैच करना है ऐसे। अब जो हमारी ब्लू है वो यहाँ पे एक ही लगेगी। अब ब्लू हमारी बंद हो गई है, पिंक भी हमारी बंद हो गई है, सिर्फ यहाँ पे ग्रीन ही चलेगी। बट इस राउंड के अंदर अभी ब्लैक भी लगेगी। देखो यहाँ पे इस तरीके से लगाएंगे, दोनों साइड में ग्रीन हो गई, बीच के अंदर सिर्फ एक ब्लैक लगेगी। अब हम बाकी को ग्रीन से कवर करेंगे। फिर जो पिंक के पास में आ जाएंगी, जो हमने ब्लू एक कतरन अटैच की है वहाँ पे पत्ती के जो हमारी शेप बन रही है उसके पास में आएंगे तो सेम इसी तरीके से दोनों साइड में जो ब्लैक लगाई है वहाँ पे ग्रीन लगेगी और जो ब्लू लगाई है उसके ऊपर हम येलो को सॉरी ब्लू को लगाएंगे। इस तरीके से इसको कवर करेंगे। देखो ऐसे इसका डिज़ाइन है जो बनकर तैयार होगा। तो ये देखो फ्रेंड्स, इसको मैंने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। ब्लैक भी मैंने देखो एक एक लगाकर इस तरीके से इसकी पत्ती सी बना दी है। कितना सुंदर ये डिजाइन्स बन रहा है। अब फ्रेंड्स जो बीच का एरिया बचा है इसको भी हम अलग कलर से इसको कवर करेंगे। अब यहाँ पे हम पिंक है जो उसको लेंगे, जो पिंक वाली पट्टी है इसको लेंगे, यहाँ से इसको ऐसे ही सेम उसी तरीके से फोल्ड करने का एक ही तरीका है, उसी तरीके से हमें सब पट्टी को जो हमारी ये पीस तैयार की हुई है उसको फोल्ड करना है।
तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर मेरी वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे फ्रेंड्स आप प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ नए नए वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले फ्रेंड्स आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों, इसी तरीके से आपके अपने होम आर्ट चैनल पे हर रोज़ नए नए डोरमेट्स के डिज़ाइंस हैं जो आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपकी राय कमेंट में लिखें कि आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो मैं हर रोज़ आपके लिए नए नए वीडियो लेकर आती रहूँगी। तो ये देखो फ्रेंड्स, इसके साथ ही हमारा प्यारा सा paydan है वो बनकर तैयार हो गया है। कितना ही खूबसूरत लग रहा है। पिंक के बाद में मैंने ब्लू को अटैच कर दिया है उसी तरीके से। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमें ये भी बताएं कि आगे आपको किस तरीके की डोरमेट्स के डिज़ाइंस देखना पसंद है, तो वही डिज़ाइंस मैं आपके लिए हर रोज़ लेकर आती रहूँगी। Bye friends, thanks for watching. फिर मिलते हैं इसी तरीके से प्यारे प्यारे नए नए वीडियो के साथ में।